हम सब को पता है कि डिक्शनरी क्या होती है यह शब्द कोश की एक ऐसी पुस्तक होती है जो बहुत मोटी होती है और इसमें हमें तमाम शब्दों का मतलब उसका अर्थ उसका प्रयोग और उनकी सच्चाई कहां इस्तिमाल करना है हमें मीजी सिंदगी में यह भी मालू होता है डिक्शनरी हमें हमारे शब्द कोश को बढ़ाती है और हमें शब्दों का ग्यान देती है आईए आज जांक कर देखता है कि डिक्शनरी इसमें क्या सच है क्या जूट है और सबसे बड़ी बात है तो क्या हमारे जिंदगी में ये क्या माईने रखती है दिक्ष्णरी एक ऐसी जगा है जिसमें डेथ लाइफ से पहले आती है End, Start से पहले आता है Divorce, Marriage से पहले आता है Child, Parents से पहले आता है Evening, Morning से पहले आती है result, test से पहले आता है destination, struggle से पहले आता है dinner, lunch से पहले आता है doctor, fever से पहले आता है केवल एक ही चीज़ है dictionary में जो सही आती है और वही शब्द हम सब के लिए बहुत माईने रखता है मगर हम बहुत बार नजर अंदास करते हैं वो शब्द है friends, दोस्त, दोस्तों ये आप तमाम दोस्तों के लिए क्योंके friends, relative से पहले आता है ये तमाम dictionary की line जो मैंने पढ़ी है वो सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ के लिए क्योंके मेरे जीवन में मेरे दोस्तों का बहुत बड़ा योगतान है और अगर हम सब अपनी सिंदगी में चाथ कर देखे तो आप यकीनन इस बात को मान लेंगे कि अगर वो ना होते तो आज शायद आप जो भी है वो ना होते और जिस बात का गुरू है आपको कि आप सिंदगी में हो और आगे भी रहोगे वो शायद दोस्तों के वज़े से ही होगा उन तमाम दोस्तों को जो दोस्ती पर भरोसा रखते हैं और वफादारी से निपाते हैं उन सब को सलाम धन्यवाद